जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. ये पिछले एपिसोड का कंटिन्यूएशन है। पिछले एपिसोड में हम बता रहे थे कि साहिल भाई मेरे साथ साहिल रघुवंशी हैं, सूर्यवंशी।
जी।
इनका अब इनके बार बार हर, हर एपिसोड में मैं क्या परिचय दूं, पिछला एपिसोड देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा ये कौन आदमी है। तो किताब बेच रहे थे, तो आपने बताया कि अब अमीर लोग ही किताब खरीदेंगे, तो किताब खरीदने के लिए अमीर लोग रेड लाइट मिलते हैं।
को हाँ, कॉस्टली किताब थी ना।
एक और जगह थी जहां अमीर मिलते थे, वो थे रेलवे के स्टेशन।
स्टेशन। मुझे सब चीज़ें मुझे ध्यान आई थी कि अमीर कहाँ कहाँ मिल सकते हैं।
तो वो किस्सा बताइए क्या हुआ था?
तो जब मैं रेड लाइट पर ज़्यादा मैं बेचता था ना किताब, तो रेड लाइट वाला जो सेगमेंट है वो मैं दोपहर में किया करता था, क्योंकि दोपहर का मैं दोपहर में मैं क्या करूं इसके लिए मेरे पास काम कम हुआ करते थे। वहीं डीटीसी डीटीसी बस वाली कहानी थी, ठीक है कि बस बस की शॉर्टेज होती थी तो उस टाइम के यूटिलाइज के लिए
हाँ। अच्छा, मुझे समझ में आ रहा है कि आप एट अ टाइम कई प्रोडक्ट्स पैरेलली बेचा करते थे।
एक साथ मैं कभी ऐसा नहीं हुआ है। अभी चूंकि मैं किसी बड़े मिशन पे हूँ तो अभी को छोड़ करके, अभी जो अभी जो पिछले एक साल से मैं, हाँ छः महीने एक साल से जो चल रहा है इसको छोड़ करके, कभी ऐसा नहीं हुआ है कि मैंने कम से कम एक साथ बीस प्रोडक्ट को सेल ना किया हो और बीस अलग अलग और, और दस से ज़्यादा अलग अलग कामों में एक साथ मैं काम नहीं कर रहा हूँ, ये कभी नहीं हुआ है।
प्रेजेंट आज का। एक साथ बीस प्रोडक्ट अलग अलग, एट अ टाइम आप दस काम एक साथ लेके चलते हैं,
एक साथ एक साथ कर रहे होते थे
अलग अलग किस्म के दस काम।
और और, और दसों में टॉप में रहते थे, दसों में। बाकी लोग जो मेरे मेरे जो कलीग या हुआ करते होंगे उनके तो अकेला वही काम था, पर उनको मैं कॉम्पिटिट देता था।
अच्छा साहिल भाई, मैं आपको एक बात बताऊं, दर्शकों से भी मैं बात कर रहा हूं, मेरे इस इन वीडियोस के नीचे ना एक दो एक दो लोग, हालांकि 99% कमेंट्स बहुत पॉजिटिव आए हैं,
मोर देन 99% जी 99%।
एक दो लोगों ने ऐसे कमेंट्स किए हैं कि ये आदमी फेंक रहा है, ये आदमी झूठ बोल रहा है। पता है ऐसे कौन लोग हैं? कुछ लोग होते हैं जो कि जिनको 100% अपने पे विश्वास है कि मैं गधा हूं, मैं जिंदगी में कुछ कर ही नहीं सकता, और सिर्फ मैं नहीं, दुनिया में कोई आदमी जिंदगी में कुछ कर नहीं सकता, क्योंकि मैं कुछ नहीं कर सकता। I am a failure, I am a loser. तो अगर मैं इतना बड़ा लूजर हूं तो साहिल रघुवंशी कैसे, सूर्यवंशी कैसे इतना सक्सेसफुल हो गया? ये भी पक्का लूजर है और ये तमाम बातें झूठ बोल रहा है। कुछ लोगों का ये एटीट्यूड होता है,
ये तो ये, ये तो उनका नजरिया है, उसमें क्या बोल सकते हैं।
पर
अब अब ये चीज़ें ऐसी हैं कि उनको बैक एरा में लाके दिखाई नहीं दिखाई भी नहीं जा सकती है। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जैसे मैंने मार्केटिंग किया है तो आज मेरे साथ मैं बेल बेल आज बजा दूंगा उनके लिए। अगर मेरे इस मेहनत करने से उनके ज़िंदगी में कुछ बेहतरी होगी तो मैं चल के बेल बजा करके कैसे बात करनी है किसी के अच्छे भविष्य के लिए मैं कर सकता हूँ।
मैं पैदल चलता हूँ, कुछ चीज़ों परवाह की क्या ज़रूरत है। आज भी मैं पचास किलोमीटर सौ किलोमीटर नॉन स्टॉप पैदल चला जाऊँगा, तीन दिन चार दिन पाँच दिन मैं भूखे रह जाऊँगा, आप मुझे बंद कर दो रूम में, मैं रह जाऊँगा। इन चीज़ों को प्रमाणित किया जा सकता है।
खैर तो आपने, आप एक एट अ टाइम दस दस प्रोडक्ट्स, दस दस अलग अलग प्रोजेक्ट्स को पैरेलल लेके चलते थे।
तो वो तो अलग बातें हैं जिनकी जी। जी जी जी।
तो आपने कहा कि साहब अब किताब बेचना है और अमीर लोगों को किताब बेचना है तो अमीर लोग मिलते हैं। एक और जगह है that is railway station पे अमीर लोग मिलते हैं।
railway station,
कैसे?
क्योंकि देखिए रेलवे स्टेशन पे ट्रेन से तो सबको सफ़र करना है, अमीर हो चाहे गरीब हो, तो लेकिन रेलवे स्टेशन पे के भीड़ में अमीर कौन है नहीं पता चलेगा, पर ट्रेन लगी हुई है और उसमें first AC second AC coach में अगर हम चले गए तो, तो उस समय तक तो थर्ड एसी कोच में भी अमीर लोग ही करते थे जी।
हम्म। हम्म। हाँ, उस जमाने में।
तो हम चले गए तो भी तो वही लोग हैं ना जिनकी बाइंग कैपेसिटी बहुत अच्छी है।
हाँ। हम्म हम्म
तो मैं फिर नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे जा कर के मैं एक किताब मैं शाम, अच्छा नई दिल्ली से ज़्यादातर ट्रेनें शाम को खुलती हैं, तो मैं दोपहर में रेल लाइट वाला काम करता था और शाम को मैं नई दिल्ली स्टेशन चला जाता था बेचने के लिए।
हम्म।
और वो काम मेरा बहुत ज़्यादा दिन नहीं चला, मेरे ख्याल से पाँच दस दिन भी ठीक से नहीं, दस दिन ही चल पाया होगा, क्योंकि उसी बीच में अच्छा मुझे पता नहीं था कि मैं
ये इलीगल काम कर रहा हूँ।
इलीगल काम है, यहाँ मुझे नहीं बेचना, बेच के
हाँ, मतलब you are were not authorised to sell in the railway premises.
हाँ हाँ वहाँ कुछ ठेका उका निकलता है जिन जो उसके होते हैं वहीं बेच सकते हैं किताब।
आप अनऑथराइज्ड वेंडर बन के ट्रेन में घुस गए।
हाँ हाँ, पर मुझे पता नहीं था कि मैं गलती कर रहा हूँ। पर जब मैं पहली बार पकड़ में आया शिवगंगा एक्सप्रेस में, एक
अच्छा, दस ही दिन में पकड़ भी गए?
दस दिन में पकड़ पकड़ में भी आ गया।
वो आप असल में मैं बताऊँ, नहीं नहीं, देखिए रेलवे में हजारों अनऑथराइज्ड वेंडर माल बेचते हैं, पर वो जीआरपी को हिस्सा देते हैं।
मैं, मैं, मैं चोरी के चोरी के मानसिकता से बेच रहा होता ना।
आप चूंकि जीआरपी को हफ्ता या डेली नहीं दे रहे थे, इसलिए आपको पकड़ लिया जीआरपी ने।
एक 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 ये भी वजह है और दूसरा यह है कि मुझे पता ही नहीं था कि मैं इलीगल वर्क कर रहा हूँ, तो मैं थोड़ा बचा बचा के करता, मैं तो ऐसा करता नहीं क्योंकि मैं गलत काम आज तक लाइफ में किया ही नहीं है जी।
<laughs> क्योंकि मैंने तो ट्रेनों में अक्सर स्लीपर क्लास में अक्सर देखा है कि इतना बड़ा बंडल ऐसे लेके और वो वो पायरेटेड बुक्स बेचने वालों को।
अरे दद्दा, गुटखा जो बैन है वो नहीं बिकता है, गुटखा धड़ल्ले से बिक रहा है।
हाँ, तो फिर क्या हुआ, आप बेच रहे थे शिवगंगा के फर्स्ट एसी और टू टीयर में, एसी टू टीयर में
तो तो उसी उसी समय मैं पकड़ा गया पकड़ा गया तो मुझे थोड़े टाइम के लिए मतलब पे, पेपर की कार्रवाई करके नहीं, ऐसे ही ना होता है कि लोग बंद करो इसको, तो वो बंद कर दिया गया।
जीआरपी वालों ने। हाँ।
पर तो उन, उन लोगों को समझ में आया कि इसको सही में जानकारी नहीं थी, उनके जो बड़े अधिकारी थे उनको समझ में आया, तो उन्होंने कि छोड़ दो इस हिदायत के साथ कि आगे से नहीं आएगा। बोले कि बिल्कुल नहीं आएंगे, हमको हमको आप बिना बंद किए भी कह देते कि ये लीगल है तो हम नहीं आते, ठीक है। तो अच्छा, फिर मैंने उन्होंने किताबें छीन करके एक ए एच व्हीलर शॉप वाले को दे दिया था। तो बाद में मैंने उनको बोला कि मेरी किताबें भी दिलवा दीजिए, तो उन्होंने अच्छे लोग थे, उन्होंने जाके किताबें भी मेरी दिलवा दी। पहले तो उन्होंने डांटा कि अरे चला जाए यहाँ से, जेल से निकल गए यही बहुत है। तो फिर मतलब किताबें भी उन्होंने दिलवा दी, फिर ये लेकर के चला गया। वैसे ही एक वाक्य मेरे पास रेड लाइट वाले कांड में भी हो गया था,
हाँ।
ठीक है।
हाँ।
तो रेड लाइट वाले कांड में क्या हो गया था कि मैं रेड लाइट पर वहीं पर्ची डालता था तो आदमी
गाड़ी में पर्ची शीशे के अंदर थे वो डाल देते थे आप।
हाँ और जिसके शीशे खुले रहते थे उसमें डायरेक्ट डाल देते थे। तो इसी में कोई सज्जन थे जिन्होंने उनके गाड़ी में पर्ची डाला होगा, उन्होंने मुझे फ़ोन किया हाँ जी किताब चाहिए आ जाओ। वो छतरपुर के पास, छतरपुर मंदिर के पास उनका ऑफिस था। मैं फिर इमीडिएट चला गया, छतरपुर मंदिर गया तो मैंने बोला कि सर मैं वो संजीव कपूर का आपने किताब मंगाया था। बोले कि अच्छा अच्छा यहीं यहीं बंद करो बंद करो बंद करो उसको। उन्होंने अपने मतलब ऑफिस में भी प्रॉपर हवालात जैसा <laughs> एक रूम, एक घर बना रखा था।
ऑफ़िस में जेल बना रखी थी उस आदमी ने।
हाँ प्रॉपर।
वो आदमी कौन था? आर्मी का कोई रिटायर्ड अफसर था।
आर्मी के बड़े रिटायर्ड अफसर थे और वो एजेंसी चलाते थे, मतलब वो security agency।
Security agency security guard supply करने वाली।
वो नहीं, वो सिंपल गार्ड वाले नहीं, मतलब हाई फाई गार्ड वाले जो फौज से ज़्यादातर रिटायर्ड, सिंपल वाले भी चलाते थे। तो उनका वो काम था। तो उनको गुस्सा इस बात से आया था कि तुम गाड़ी को तुम कूड़े का ढेर समझ रहे हो, तुमने तो तो, तो फेंक दिया।
हाँ, हाँ, हमारा गाड़ी में तुमने कैसे डाल दिया?
शायद मुझसे गलती हुई होगी क्योंकि मेरे फेंकने का एंगल ऐसा नहीं रहा होगा। अब किसको किस बात से बुरा लग जाए, तो बुरा लग गया था, तो इसलिए उन्होंने वो तो मुझे बहुत बाद में समझ में आया कि उनका कहने का मतलब ये था कि ये भी बुरा भी लगा होगा, पर उनको शायद लड़कों की कमी थी, उनको कहीं पे मतलब सप्लाई देनी थी ठीक ठाक संख्या में।
तो उनको बुरा लग गया वो। हाँ।
अब मेरी लंबाई तो शुरू से थी छः फीट, तो उनको लगा हुआ कि चलो इसको इस बहाने पकड़ के इसको बोलते हैं। तो उन्होंने समझाया, अरे जेल से निकल जाओगे, ये सब क्या काम कर रहे हो सब सेल वाला, तुमको हम
अच्छा उसने आपको बकायदा अपनी उस हवालात में बंद कर दिया।
बंद कर दिया। और और, और उनके उनका टेबल कुर्सी सामने ही था, तो आवाज़ जा रही थी, वो पूरा प्रॉपर हवालाती था दादा, वो पूरा लोहे का रॉड वाला, वो पूरा।
अच्छा।
तो तो वो, वो बीच में बातचीत भी कर रहे थे कि जॉब करोगे, पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये का ऑफर किया शायद उन्होंने, हाँ शायद पंद्रह हज़ार ही, कि तुमको पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा, ये सब ये जो
क्या सेल्स का घटिया काम कर रहे हो रेड लाइटों पे?
अंकल का घटिया काम कर रहे हो, ये, ये भाग रहे हो, धूप में सड़ रहे हो आप बिल्कुल, तो तुमको माने किसी जगह पे जगह कुर्सी लगा के बैठना पड़ेगा, तो जॉब कर लो।
जॉब कर लो।
तो मैंने बोला कि नहीं जॉब नहीं करेंगे, ठीक है। तो मैंने मन में सोचा कि ये कब तक बंद रखें, मुझे ये समझ में आ गया था कि ये प्राइवेट जेल है,
हाँ बंद रहेगा
ये बहुत लंबे समय तक मुझे नहीं रखेगा। थोड़ा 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 डर भी लग रहा था, ठीक है, बड़े बड़े कड़क पर्सनालिटी के थे, ठीक है, फौजी अफसर थे।
अच्छा फौजी अफसर थे ना?
आ, नहीं, और और बाकी जो लोग आ, उनके ऑफिस में आ रहे थे ना गार्ड वार्ड, वो उनसे बड़े अदब से बात कर रहे थे, मतलब वो भी डरे हुए थे उनसे, तो गुस्सैल गुस्सैल प्रवृत्ति को रहे भी होंगे।
अच्छा साहब से।
तो तो फिर किसी काम से चले भी गए, तो चले गए, ठीक है, बाहर से पूरा प्रॉपर ताला मार के चले गए।
तो आपको बंद करके चले गए?
हवालात वाले में तो पहले से ताला बंद था, वो पूरा हवालात जिसके ऑफिस के अंदर था वो ऑफिस में बाहर ताला मार के चले गए। मुझे क्या तो रात इसी में बितानी पड़ेगी, ठीक है।
रात के सात आठ बजे के आसपास वो फिर लौटे। तो तो लौटे तो फिर उसके बाद उन्होंने बोला अपने किसी को चपरासी वपरासी को, खोल दो, जाने दो इसको, रात हो गया। ठीक है, पक्का तुम्हारा, पक्का तुमने सोच रखा है कि नहीं करोगे नौकरी? तो नहीं, तो चलो एक कार्ड रखो, जब करने का मन हो तब चले।
अच्छा, वो आपको अपने उस गार्ड में नौकरी देना चाहते थे।
हाँ, गार्ड वाले काम में जी, कि जब
उनका उनका भी सेल्स का अजीब तरीका था।
<laughs> पकड़ <laughs> वो भी एक तरह से
कि चपटा आदमी तुम लोग उठा के अपने ऑफिस में बंद कर दो।
<laughs> तो पकड़ लो किस। दादा एक बात बताइए, अगर उन्होंने मुझे अटैची फैक्ट्री वाले दिन पकड़ा होता तो मैं तो जॉब कर भी लेता, क्योंकि मैं तो सत्रह सौ, चौदह सौ, सत्रह सौ कमाता था, मैं तो पंद्रह हज़ार रुपये में तो बिल्कुल बाग बाग हो जाता।
हाँ। हाँ।
ये तो उनकी टाइमिंग गलत थी,
तो उस जमाने में पंद्रह हजार सैलरी दे रहे थे?
मुझे दे रहे थे, बाकी को नहीं दे रहे थे, मुझे दे रहे थे। उनको लगा कि ये और भी, वो मुझे बता भी रहे थे क्या तुमसे मैं और काम करा लूंगा, तुम समझ रहे हो कि पंद्रह रुपये कम होते हैं, इसमें लोगों को चार नहीं चार हजार छः हजार मिला करते थे गार्डों को, मुझे पता है।
नहीं, उस जमाने में तो पंद्रह हजार वाकई बड़े बहुत थे। अच्छा,
हाँ, फौज से जो रिटायर होकर आया, जिसके पास आर्म्स के लाइसेंस हैं, उनको ज़्यादा मिलते थे, शुरू से ज़्यादा मिलता है।
उनको वो तो खैर शुरू से ज्यादा मिलता है।
जो ज्वेलरी शॉप में चाहे कहीं कहीं पे एटीएम ओटीएम पर रहते थे उनको ज़्यादा मिलते थे, नॉर्मल वाले को चार छः हज़ार मिलते थे।
हम्म।
तो उन्होंने मुझे मुझे बोला कि नहीं तुम तेज तराक लड़के हो, तुमसे मैं और काम कराऊंगा, इसलिए मैं तुम्हें पंद्रह हज़ार रुपये दे रहा हूँ, हो सकता है तुम्हें गार्ड की ड्यूटी ही ना करनी पड़े।
हम्म।
ठीक है, तो पर बोला कि नहीं नहीं सर मुझे माफ़ कर दीजिए।
मैं किसी की नौकरी नहीं करूंगा।
हाँ, ऐसे तो एरोगेंट होकर तो मैं नहीं बोला, पर मैंने बोला कि सर माफ़ कर दीजिए, मेरे साथ दिक्कत है, हम हम और भी दस में दस पंद्रह काम करते हैं, ठीक है, तो हमारा सारा काम बैठ जाएगा।
जी।
तो ये सब बातें उन्होंने बताई, तो उन्होंने निकाल दिया। अच्छा, मैं जब स्टार्टिंग में गया था किताब लेकर के, तो मेरी किताबें उन्होंने छीन ली थी, किताब छीन के अपने ड्रावर में डाल दिया था और मुझे जेल में बंद कर दिया था, क्योंकि मेरे बैग में किताबें पाँच छः तो होती ही थी।
हम्म।
तो जब उन्होंने निकाला तो मैं जाकर टेबल पर खड़ा हो गया, सर मेरी किताब। जेल से छूटे हो, वहीं नई दिल्ली स्टेशन से जेल से छूटे हो, भाग जाओ, अब किताब दे दीजिए किताब, ठीक है।
तो आप उनसे किताब अपनी मांग रहे थे वापस, दे दीजिए मेरी किताब,
हाँ, तो जब तो जब उन्होंने फिर थोड़े बाद अपनी किताब मुझे दे दिया, तो मैंने उनको बोला सर पूरी क्यों दे रहे हैं, एक रख लीजिए ना,
<laughs> एक तो ले लीजिए।
इतना देर सर जेल में भी बंद करके रखिए, एक तो खरीद लीजिए। तो तो उन्होंने बोला कि अरे बड़ी <laughs> आज मैंने कुछ उन्होंने तारीफ में ही कहा कि ऐसा मैंने मतलब मैंने जुझारू इंसान मैंने बहुत कम देखा है। वो कुछ बताने लगे कि फौज में कहाँ कहाँ मेरी पोस्टिंग रही, पर मैंने ऑल ओवर इंडिया घूमा है, पर ऐसे जुझारू लोग मैंने लड़के कम देखे हैं, बहुत आगे जाओगे बेटा। फिर उन्होंने बड़े बड़े पोलाइट हाँ, मुझे मुझे खाने का भी ऑफर किया उन्होंने, पर, पर मैं खाना खा भी लेता, पर बाद में चूँकि मेरी लास्ट बस निकल जाती है भाटी माइन से पाँच सौ तेईस, हाँ पाँच सौ तेईस से आ जाती थी, वो सफदरजंग टर्मिनल पर वो नहीं मिलती तो मैं मैं, मैं फिर छतरपुर से पैदल आना पड़ जाता, तो मुझे देर देर हो रहा था।
फिर तारीफ किया। हाँ।
अब मुझे बसों का सब टाइमिंग पता होता था, किस रूट की कौन सी आखिरी बस है, कब गुजरेगी, हाँ पहली और आखिरी।
हाँ।
तो तो जब उन्होंने एक किताब खरीद लिया तो मैं बोला कि आप कुछ भी कहिए, आपने मुझे जेल में बंद किया, जो भी किया, मेरी गलती थी, इसकी मुझे सज़ा मिली, पर आप हैं बहुत सहृदय इंसान सर, एक और ये भी एक ग्रीन प्लानेट भी खरीद लीजिए।
तो एक और बेचा।
तो, तो उन्होंने इमीडिएट बोला ए लो, ये भी लो, और मैंने दो किताबें उनको बेच दी, उन दो किताब उनको भी बेच दिया।
दो किताब उनको भी बेच दिया। हाँ। तो तो तब ये एक मज़ेदार अनुभव इनकी ज़िंदगी का।
जी।
तो आपने एक बार मुझे बताया कि आप वेटर का काम भी किए हैं कुछ शादियों में केटरिंग में वाला वो वो भी बड़ा मज़ेदार किस्सा था वो बताइए जरा।
हाँ, जैसे नहीं दादा, उसमें मज़ेदार जैसा कुछ नहीं है, वो थोड़ा आपको ज़्यादा पता है दिल्ली में बारात बारातियों को भी पैसे मिलते हैं बारात जाने के।
हैं?
मुफ्त खोरी में खाने वाले लोग तो होते ही हैं बारात में, जो,
इनको वेडिंग क्रैशर्स बोलते हैं कि ज़बरदस्ती शादी में चोरी से घुस जाना सूट वूट पहन के
हाँ, जो घुस घुस जाते हैं। जो जिनकी कभी कोई पिटाई भी होती है, लड़का लड़की दोनों पक्ष आ जाते हैं, बोलो भाई तुम लड़का ओर से हो, लड़की ओर से हो, अच्छा तुम किसी ओर से नहीं हो, ठीक है। तो मैंने ये काम मैंने अपने किसी यार दोस्त के साथ मैंने एक बार किया।
शादी में घुसने वाला।
नहीं, औ, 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 मैं मैं ये काम बिल्कुल नहीं करता क्योंकि ये भी इलीगल काम है, लेकिन उसने झूठ बोला।
ये ये मौज मस्ती का काम होता है। वो वो आपका दोस्त आपसे झूठ बोल के ले गया कि चलो न्योता है।
नहीं नहीं, वो बोला कि उसका इनविटेशन है।
हाँ उसको न्योता है।
हाँ, तो मैं चलो चलो भाई न्योता है।
चलो साथ में चलना है।
हाँ, जब वहाँ गए तो मुझे बीच ये बात समझ में आ गई कि इसका न्योता होता है नहीं, किसी से तो मिलता न्योता होता तो ये खाने में थोड़ा टूट पड़ता।
हाँ हाँ हाँ।
<laughs> ना कोई लिफाफा पकड़ा रहा है, ना कोई गिफ्ट पकड़ा रहा है, खा रहा है, ठीक है। और दादा खाना मुझे लाजवाब लगा।
अच्छा खाना बहुत बढ़िया था।
एक करोल बाग के अजमल खां पार्क में एक टेंट लगी हुई थी, उसी में था वो जी।
उसी में घुस गए थे आप लोग।
तो तो मैं निकला तो मैंने उसको बोला कि
नहीं अच्छा आप वो, वो, वो ये बाद में करेंगे। आप बता रहे कि मुफ़्त में शादी में इनविटेशन के भी वो
हाँ, तो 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 इस इससे ऐड होकर के वो मैंने तो मैंने उससे वो पूछा कि सही सही बताओ तुम्हारा आमंत्रण था कि नहीं था? तो बोला कि अभी चलो बाहर निकलो बात करते हैं। बाहर निकलो बोला कि नहीं था।
हाँ
पर तरीका में क्या खराबी था?
हाँ।
ठीक है, पर तरीका में कोई खराबी नहीं था, लेकिन ये गलत है, ठीक है। आ, मैंने अपना कुछ वो लेक्चर वेक्चर दिया कि नहीं यार, मान लेते हैं कि देखने में लग रहा है, कई कई लोग कई लोग तो ऐसे होते हैं कि मतलब बहुत पेट काट करके रुपया इकट्ठा करते हैं शादी ब्याह में, तो पर प्लेट का लग रहा होगा। तो मैंने उसको ये बात बोला, तुमको ये करना था ना तो एक ही प्लेट में दो ग्रा खा लेते, ठीक है, कम से कम
हाँ। अगले की एक प्लेट तो बचती।
एक प्लेट बचता। तो मुझे इस बात के लिए बुरा लगा था, ठीक है, कि तो खैर ठीक है। तो हम निकले तो मैंने बोला कि पर ये खाना जो खाना है, ठीक है, अच्छा इसी बीच में जब हम लोग खाने के काउंटर पर गए थे ना, तो कुछ उनका हिसाब किताब चल रहा था, बेटर सब जो खाना चला रहे थे उसमें कोई उनका सुपरवाइजर था, तो वो बोल रहा था कि आज का पैसा आज नहीं मिलेगा, कल फलाना जगह फ़ंक्शन है। तो उसको क्या वो, वो क्या करते थे, अपने बेटर को रोज का रोज पेमेंट करते थे। और वो बेटर कुछ ऐसे नहीं थे कि बेटर थे, वो सब अलग अलग प्रोफेशन के बंदे थे, सब पार्ट टाइमर थे, ठीक है।
पार्ट टाइमर। अच्छा, आपने वहाँ भी एक अपॉर्चुनिटी ढूंढ ली पर।
मेरे कान हमेशा खुले रहते थे ना, मैंने सुन लिया कि क्या बातचीत चली है, शायद ये रेगुलर वाले नहीं हैं। तो उन, उनका मैंने सुना कि, तो वो बोला कि ऐसे कैसे नहीं मिलेगा, ठीक है। तो बोला कि नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, आज का पैसा नहीं मिलेगा, छोड़ के जाना तो अभी चले जाओ, तो चल चल जाओगे अभी तो कभी कभी मैंने कभी नहीं मिलेगा।
तो सुपरवाइजर उनको अड़का रहा था,
अगले सरपंच हड़का के चला गया। तो दो बेटर आपस में क्या बात कर रहे हैं, अरे जानते हो, ठीक है, गाली गलौज भाषा में, इन सालों को जिस दिन तगड़ा लगन होता है ना, तो जिस दिन इनको आदमी मिलने की संभावना नहीं रहती है, तो एक आदमी पहले से पैसा रोकना शुरू कर देते हैं कि वो दिन आदमी कम न पड़े, हाँ कल का जुगाड़ कर रहा है, ठीक है।
कल भी कल का जुगाड़ कर रहा है मैन पावर का।
तो मैंने उसी समय पूछ लिया था, अच्छा तो आप लोग को महीना नहीं मिलता है? आता नहीं यार, रोज का हम लोग तो रोज वाले हैं, आता है ये रो, रोज का हमको पैसा मिलता है, ठीक है। तो जब हम बाहर निकल गए तो मैंने फिर पूरे फंक्शन वेट किया, पूरा फंक्शन खत्म होने का बाहर है। वो जो जिसके साथ मैं गया था वो बेचारा चला गया, मैं मैंने बोला कि मुझे कहीं काम है, मैं रुक गया।
हम्म। अच्छा,
सब निकला तो मैं सुपरवाइजर को शकल तो मैंने पहचान लिया था, सुपरवाइजर निकला, बोला कि सर कल हमको पता चला है कल बहुत व्यस्तता वाला दिन है, आपके पास लड़कों की कमी है। हाँ हाँ तुम ये काम करते हो क्या? तो मैंने झूठ बोला, हाँ मैंने कभी कभी किया तो है अपने होम टाउन में। अरे हाँ हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, दो सौ रुपये मिलेंगे, फलाना जगह आ जाना, ठीक है। पर तुम्हारे पास ड्रेस है? तो संजोग से मेरे पास काला पैंट था और काला जूता तो हम लोग मार्केटिंग में पहनते ही थे, ये तो फिक्स रूल था। तो उजला शर्ट नहीं था, ठीक है,
काला पैंट, काला जूता और व्हाइट शर्ट, ये ड्रेस है वेटर का।
वाइट शर्ट, एक, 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 एक और अगर थोड़ी और हाई फाई हो तो लाल या ब्लैक टाई भी लगा सकते हैं, आ नहीं तो वो वाली टाई नहीं होती है जो जो इधर
अच्छा, हाँ वो वो पता नहीं क्या वो या ऐसा कुछ बोलते हैं, ऐसा कुछ लगा लेते हैं यहाँ पे,
दो तरफ फूल बन जाते हैं, हाँ बीच में चाप देते हैं जी। तो तो वो सब थोड़ा और हाई फाई में। तो उसने बोला कि नहा धोवा के आना, बिल्कुल साफ सुथरा दिखना, हाँ ठीक है, दाढ़ी वाड़ी बनवा लेना, ठीक है।
स्मार्ट लगना चाहिए।
तो तो उसके बाद जो है उसने मैंने बोला कि उजला शर्ट नहीं है, तो उसने मुझे बताया अरे रीगल सिनेमा के कॉर्नर पे चले जाओ,
तो वहाँ सब मिलती है पचास पचास रुपए, बीस अच्छा बीस रुपए में शर्ट मिलती है।
पचास बीस रुपए में उजली शर्ट मिलती है, अपना फिट अपना नापी के ले आओ। मैं वहाँ से घर नहीं गया, मैं वहीं चला गया, ठीक है। संजोग से वो दुकान एक सज्जन बढ़ा रहे थे, ठीक है, मैंने उनसे शर्ट खरीद लिया, मैं तैयार हो गया, कल के मैं तय तय समय पर पहुँच गया। और दादा उसमें मैं दो चार मतलब दो चार पार्टियाँ अटेंड करने के बाद भी तमाम बेटरों में सबसे ज़्यादा मैं मुझे पैसा मिलने वाला मैं बेटर बन गया। और सबसे जो मैंने जो जहाँ जो सबसे शानदार जो चीज़ें हुआ करती थी ना, उस पर मुझे खड़ा कराया जाता था। मैं सबसे शानदार आइटम नहीं होती थी,
जो सबसे इम्पोर्टेंट डिश होती थी।
हाँ, उस पर मुझे खड़ा कराया जाता था, ठीक है। और जैसे सुपरवाइजर कहीं जाना हो तो लड़की वाले या लड़का वाले जो मतलब जो जिनका वो फंक्शन है, तो बता के जाते थे कि मैं, क्योंकि सुपरवाइजर तो एक साथ कई पार्टियों को हैंडल करता था ना, कि इनसे कोई तकलीफ होगी इनको बताइएगा, ये इमीडिएट ये मुझे खबर करेंगे। और मुझे बोलता था कहना मत कि मैं कहीं और गया हूँ, फटाक से फ़ोन मारना, मैं बाइक से दौड़ा चलाऊंगा, मैं आसपास में ही हूँ। अब जैसे करोल बाग है तो करोल बाग में एक, एक टाइम पे अनगिनत शादियाँ हो रही होती है। तो करोल बाग होटलों का ढेर है, और हर होटल के छत जो है वो बियाह बर्थडे इन सब का अड्डा है, आज सब अगल बगल ही होंगे, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ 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 समझ गया। तो एक ही अगल बगल कहीं होगा।
तो, तो मुझे उससे तो मुझे वो ज़्यादा पैसे दे वहाँ मिलने लगे।
हम्म।
और उसमें सबसे खास बात ये थी कि मैं जहाँ रहता था शकूरपुर में, वहाँ
नहीं, एक तो रात का काम था।
नहीं रात का काम नहीं था दादा, वो काम लोगों को दिखता रात का है, पर उसमें दो बजे से आप इन्वॉल्व हो जाते हैं।
अच्छा।
हाँ, सुपरवाइजर आपको दो बजे बुला लेगा। वो, वो एक
नहीं तो मात्र दो सौ या इतने रुपए में आपकी दिहाड़ी मेंटेन हो जाती थी? आप सेल्स के आदमी थे और सब काम छोड़ के आप मात्र दो सौ या तीन सौ रुपए के लिए।
पहली बात ये थी दादा उसमें कि वो रोज़ नहीं होता था, और मुझे दो सौ दो तीन बार ही मिला था। जब मैं हयात में जाता था, जब मैं अशोका में जाता था, तो मुझे तीन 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 हज़ार मिलते थे।
अच्छा। अच्छा, हयात अशोका में भी जाते थे आप?
जी, मैं, मैं दिल्ली का ऐसा कोई फाइव स्टार होटल नहीं है या लग्जरी क्लब नहीं है जिसमें मैंने जा कर के ये सर्विस न दी।
वेटर का काम ना किया हो।
बेटरों का भी उसमें एक रिकॉग्नाइज होता है, ये grade waiter, B grade waiter, तो कोई फंक्शन है उसमें बिल्कुल नहीं, हमें बिल्कुल स्टैंडर्ड वाले चाहिए भाई। वो पे उन, उनको क्या है, वो बेटर का पैसा तो उन्हीं से लेते हैं ना, फंक्शन वाले से।
हाँ हाँ हाँ।
वो बोलते बोलते हैं कैसे बेटर चाहिए आपको, बिल्कुल ए वन चाहिए, बिल्कुल मैनर वाले चाहिए, तो ठीक है, तो आप ये पे करो।
हम्म हम्म।
तो जिसमें ऐसा होता था उसमें फिर हमें बोला, तो बाद में मैंने जिसमें वो वाला डिमांड वाला जो बेटर होता था उसमें मैं जाता था सिर्फ, जिसमें ज़्यादा पैसे मिलते थे।
हम्म।
और आज जिस दिन कोई काम हम नहीं होता तो आदमी थक जाता है ना, मैं थकता था तो, तो थक जाने पर क्या क्या काम करना है उसके लिए मैं काम बना के रखता था।
बोरियत मिटाने के लिए कुछ काम ज़िंदगी में।
हाँ हाँ, उसमें तो, तो फिर उस केस में पैसे कम मिल रहे हैं तो उसको मैं तुलना नहीं करता था।
हाँ।
जब आप संडे को छुट्टी पर होते हैं तो उस दिन आपको जीरो मिल रहा होता है, ठीक है, तो उस टाइप से कभी कभी काम होता था तो मैं कर लेता था। हाँ, और उसका करने का एक मुख्य वजह यह था कि जहाँ मैं रहता था शकूरपुर में, वहाँ उस बिल्डिंग में सी अठारह सी उन्नीस मतलब वो बिल्डिंग थी, मैं एड्रेस बता दे रहा हूँ, ठीक है।
हाँ।
पच्चीस पच्चीस गज के प्लॉट के वहाँ अलॉटमेंट होती है, चूँकि वहाँ के मकान मालिक ने दो प्लॉट खरीद के एक साथ बना दिया था पचास गज का, एक फ्लोर पे तीन रूम थे, एक रूम में दो दो चार चार किराएदार रहते थे, सब मिला के उसमें बीस पच्चीस मतलब वही मजदूर लेबर बैचलर ये सब रहते थे। तो जब खाना जब पार्टी खत्म होती थी ना तो बचा हुआ खाना मैं पॉलीथीन में बांध के ले आता था,
पहले तो आप बढ़िया बढ़िया खुद वहाँ खाना खाओ खाओ और ले आओ।
मैं मैं तो खुद खा लेता शानदार, हाँ ठीक है, हाँ।
दो दो तीन फ़ायदा हो गया ना।
और ले और जब मैं ले आता था ना तो बिल्कुल मेरे मेरे जो पड़ोसी थे टूट पड़ते थे, उनको उनको दिख जाता था ना। अब उसमें एक एक बंगाली थी जो बंगालन थी, एक वही थी फैमिली वाली, एक बंगालन थी, उसके पति बड़े का काम करते थे, तो वो दिन में रहती, बाकी दिन में कोई, जिस दिन मैं दोपहर में आकर नहा धोआ रहा हूँ तो समझ जाती थी कि वो आज जाएगा।
अच्छा।
और जहाँ मैंने उजला ड्रेस पहना तो वो क्या सोचती थी कि ये तो आज पक्का है पार्टी में ही जा रहा है।
हाँ। हाँ।
अब जब वो पार्टी में जा रहा है, जब उसको
हाँ।
ऐसा मतलब ये आता था तो वो तमाम उस वहाँ रहने वाले लोगों को शाम को बताती थी, मत बनाना सब कुछ भी, चावल बना लो, चावल बना लो।
बाकी तो सूर्यवंशी लेके आएगा।
शाही शाही पनीर आ सकता है, कढ़ाई पनीर आ सकता है, चिकन चिकन टिक्का आ सकता है, मटन कोरमा आ सकता है।
अच्छा।
तो तो सब लोग तैयार इंतज़ार करते थे मेरा, रात के एक एक बारह बारह बजे तक कोई खाना नहीं खाता था।
हाँ।
अब मैं आता था सब लजीज खाने पर टूट पड़ते थे। अब उससे मुझे फ़ायदा ये होता था कि एक तो मुझे अच्छा फील होता था कि कोई किसी ने अच्छा खाना खाया।
हाँ। कोई मैं किसी को अच्छा खाना खिला रहा हूँ।
अच्छा, दूसरा मुझे ये फीलिंग होती थी कि वो वो खाना कूड़े में फेंका जाता तो वो फेंकाया नहीं, किसी सही जगह पे चला गया, उनकी बर्बादी नहीं हुई। और तीसरा जो एक हिडन फ़ायदा था, उसके बिहाफ पे मैं खुद का खाना नहीं बनाता था। अब भैया मैंने आपको खिलाया, शाही पनीर खिलाया,
आज मैंने आपको शाही कौरमा खिलाया तो कल तुम दाल भात खिलाओ हमको।
दाल भात तरकारी तो खिला सकते हो यार, इतनी तो गैरत तुम्हारे में होनी चाहिए। और एक और एक एक साथ मैंने बीस बंदों को खिला दिया तो तुम बीसों एक एक दिन तो मुझे खिला सकते हो, और जब तक ये खत्म होता तो अगली पार्टी की तो बारी आ ही जाएगी।
हाँ।
तो मैंने खाना बनाने का
तो मतलब इस विधि से आपने कम से कम एक टाइम का विभिन्न मित्रों के साथ फ्री के भोजन का भी जुगाड़ कर लिया था।
जी। हाँ, और और वो सी अठारह उन्नीस के छत पे सब एक साथ पलथी मार के खाते थे ना, तो एक भोज की फीलिंग आती थी।
हाँ
ठीक है, लो, लोग अपना मतलब माइंड फ्रेश हो जाता था, अरे यार आज कुछ हुआ।
हाँ हाँ, कुछ हुआ कुछ नया।
जी हाँ
मतलब एक मेहनत कश मजदूर आदमी की ज़िंदगी में यही एक छोटा सा सेलिब्रेशन हो जाता है ना।
हाँ हाँ, तो ये खुशी खुशी रहते थे वो।
ये एक बहुत ये एक बहुत बड़ी बात मतलब शायद हर आदमी इस चीज़ से रिलेट ना कर पाए।
अब अब देखिए कैसे होता था। जी नहीं नहीं दादा वो खुश बहुत, मैं बताता हूँ कैसे। जैसे मैं बारह एक बजे लौटता था तो फाइनली वो कोई कोई ओवर टाइम लगाने वाला भी नौ दस बजे आता था, तो क्या करते थे, चिप्स उप्स लेके वो बैठे उसी छत पर आते थे, उनकी गप सड़का चलती रहती थी, मतलब उनके मैंने हफ्ते भर के उनका पूरा जो टेंशन होता था ना उस दूर रहता था।
हाँ।
मैं तो आता था तो वो लास्ट कार्यक्रम होता था, मैं आया तो खाने पर टूट पर जाकर सो गए। उसके पहले जो चल रहा होता था, जो कि मैं इमेजिन करता था, क्योंकि मैं उसमें देखता तो नहीं था कि रैपर पड़े हैं, चिप्स है, ये है, तो लोग खा के इंजॉय किए होंगे लोगों ने, कोल्ड ड्रिंक पी रखा है, तो लोगों के लिए एक बढ़िया पार्टी थी। जो जो पार्टी शायद वो लोग किसी पार्क में या किसी कहीं बुकिंग करके करते, अरेंज करते, वो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाती थी। तो उनकी ज़िंदगी में मैं खुशियों का पल देने वाला इंसान भी था।
साहिल भाई
जी।
ये आज ना हमने अपने अपने इस एपिसोड को थोड़ा हल्का फुल्का रखा है जिससे कि बहुत ज़्यादा ज्ञान भी नहीं देना चाहिए कुछ मौज मस्ती के मज़े की बात भी करनी चाहिए।
हाँ जी।
तो
अच्छा, बाद में दादा उसमें उसमें मैंने पचास से ज़्यादा लड़कों को रोजगार लगाया।
इस काम में लगा दिया।
पचास और इनडायरेक्टली तो पाँच सौ से ज़्यादा लोग इस काम में, मतलब मैंने किसी को लगाया, उसने किसी को लगाया, एक पूरा पूरा गांव का बैच उसमें लग गया। एक मधुबनी डिस्ट्रिक्ट है बिहार का, वहाँ के तो मतलब एक सतलखा गांव के ही, वो विद्यापति का गांव, सतलखा गांव के कम से कम पाँच सात लड़कों को मैंने लगाया, उन्होंने पता नहीं कितने लड़कों को उसमें लगाया।
उसी काम में लगा दिया।
हाँ, उन लोग उसमें उन लोगों का परमानेंट था वो वो रोज दो बजे जाते थे, रात को एक बजे आके सोते थे, सुबह नौ दस बजे जगते थे, फिर वो तैयारी, मैंने उनका सिंगल जॉब वहीं था। और फिर भी वो ठीक ठाक पैसा उसी काम में लग गए।
उसी काम में ही लग गए वो लोग।
ठीक है, मजदूर का जॉब छोड़ा, उस काम में लग गए।
हम्म।
तो मजदूर की जो वैकेंसी खाली हुई तो किसी और को रोज़गार तो मिला, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली मेरी वजह से किसी को रोज़गार भी मिला, तो ये भी मुझे अच्छा फील होता था।
जी। हम्म।
जी।
तो
मेरे, मैंने अपने बाद में अपने खुद के भाई तक को लगा दिया।
हाँ।
जकरांडा हॉल में इंडिया हैबिटेट सेंटर में जब प्रोग्राम होता था तो उसको वहाँ का जो अच्छा उनका कैटरर फिक्स है इंडिया हैबिटेट सेंटर वालों का, वो बाहर से अलाउ नहीं करते हैं, ठीक है। तो उसका टेस्ट मेरे भाई को इतना पसंद आया था, एक बार एक बार एक बार रियली असली वाला इन्विटेशन।
हम्म।
अच्छा, मैं ये छोटे छोटे काम करके मुझे वो दिल्ली में परिचय हुए कि मैं असली वाला इन्विटेशन मुझे मिलता था बढ़िया बढ़िया फाइव स्टार होटलों के।
हम्म।
हाँ, तो उसे मेरे भाई मेरे साथ एक, एक, एक बार गया था, तो उसने जकरांडा हॉल में जो खाना खाया उसको बड़ा पसंद आया। उसने बोला कि इसका खाना, बोला कि इसका खाना खाना है तो मेरा
नहीं वो मैं आपको तो इंडिया हैबिटेट सेंटर में एक फ़ंक्शन में मैं भी एक हमारे स्कूल में वो कैम्ब्रिज इंटरनेशनल कैम्ब्रिज इंटरनेशनल वाला तो उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस कराई थी तो वहाँ पे मैं भी आया था।
जी अच्छा जलान जलांधर वाला जी। जी।
और मुझे याद है मैंने अपने जीवन की सबसे बेहतरीन मछली
हाँ मछली बाबा पसंद है जी जी।
बहुत वाकई मैंने अपने जीवन में इतनी बेहतरीन मछली नहीं खाई जो मैंने वो जो आप नाम ले रहे हैं जकरान उसमें मुझे याद है उतनी बेहतरीन मछली मैं
जी। जकरांडा जी जी जी। हम्म। जक, बेसिकली जकरांडा एक हॉल है, उसकी गैलरी में वो खाने का अरेंज कर देते हैं।
हाँ हाँ कहने का क्या शानदार मतलब वाकई खाना वो वाकई बहुत अच्छा सर्व करते हैं।
जी। जी। जी तो मेरे तो मैंने अपने भाई को बोला था कि खा कि अगर लजीज खाना खाना है तो इनविटेशन को गोली मारो, पैसे से क्या खाना है, पैसे मिलेंगे और खाना भी मिलेगा, ठीक है, पर काम करना पड़ेगा, ठीक है।
<laughs> हाँ पर काम करना पड़ेगा।
तो मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, मैं बता, आपको मैं बता रहा हूँ कि जब वो पहली बार गया तो पहली बार में बेटर बेटर को ये काम नहीं मिलता है, उसको बर्तन मांजने का काम मिलता है। बर्तन तो कोई और मांजता है, बेसिकली बर्तन को पोंछने का काम मिलता है, ठीक है। तो उसने बर्तन पोंछा और मुझे बताया गया अरे बर्तन पोंछवा दिया, ठीक है। तो उसी बर्तन पोंछने वाले उसके जो एक्सपीरियंस हुआ, उस एक्सपीरियंस का नतीजा ये निकला कि दिल्ली का राजेंद्र नगर में जब आईएएस ग्रुप के लोग जब शाम को अपनी पार्टी करते थे ड्रिंक के लिए, तो मेरा भाई सबसे हाईएस्ट पेइंग बेटर है लोगों को शराब सर्व करने के मामले में, क्योंकि जिस बेहतरीन तरीके से गिलास को पोंछ करके चमका सकता है ना, हम आप नहीं चमका सकते, उसके पास आर्ट है वो। वो गिलास को, मतलब गिलास उस क्वालिटी का होना चाहिए, सब महँगा गिलास होना चाहिए, हज़ार दो दो हज़ार के गिलास जो होते हैं, उन गिलासों को जितने बेहतरीन नज़ाकत से वो चमका सकता है ना कपड़े से, वो सबके बस की बात नहीं है।
मतलब इसका मतलब ये हुआ है आपकी कहानी देखिए मैं आपकी कहानी इतने मन लेके इसलिए सुनता हूँ कि जो सीखने वाला है वो दुनिया में किसी भी परिस्थिति से सीख लेगा और और
जी दादा। जी।
तो सीखने वाली चीज़ तो दादा बिखरी पड़ी है।
हम्म।
जी, सीखने वाली चीज़ जो है वो बिखरी पड़ी है चारों तरफ।
मतलब आप सिर्फ you be a good learner, जिंदगी आपको बहुत कुछ सिखाने को तैयार है।
मैं अपने में अगर बताऊंगा तो मेरे में एकमात्र टैलेंट यही है कि मैं सीखने के लिए तैयार रहता हूँ, और मेरे में कोई टैलेंट नहीं है। वो लोगों को टैलेंट लगता होगा, पर मैं, मुझसे आप पूछेंगे तो मेरे में सीखने का गुण होने के अलावा कोई टैलेंट नहीं है।
और मैं ये मानता हूं कि असफल लोगों में एक ही मात्र कमी है कि वो सीखना नहीं चाहते, वो कुछ नया ट्राई करना नहीं चाहते।
जी। जी।
अगर आप सीखने को तत्पर तत्पर हैं और कुछ भी नया, चाहे उसमें पैसा ना मिले, चाहे बेकार करो।
जी, कितने लोगों को तो मैंने ऐसे ही टोंट मार मार करके उनके, उनकी ज़िंदगी को, मैं श्रेय नहीं लूँगा उनका, उनके अपने कर्म और उनकी मेहनत उसका श्रेय है, पर मैंने टोंट मार मार के, मतलब ना होता है चिढ़ा चिढ़ा करके, अरे क्या मर रहे हो यार, चिढ़ा चिढ़ा कितने लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी हो गई।
हम्म, जी।
तो, तो वो, वो लोग भी उसी, उसी नेगेटिव मानसिकता के थे, पर चूंकि परिचित थे, आमना सामना होता रहता था, तो उनको टोंट मार मार के, मार मार के, मतलब उस बिल्डिंग में जितने बंदे रहते थे उस शकूरपुर वाली बिल्डिंग में, उसमें से कोई भी आज के डेट में लेबर नहीं है।
हम्म,
एक सरोजिनी नगर में बहुत अच्छा पैसा कमाता है, वो कुछ फुटपाथ पर सामान लगा के बेचता है।
हम्म,
ए, ए, एक बंदा बिहार में जा करके खुद टेम्पो चलाना शुरू किया, अब टेम्पो भाड़े पे चलवाता है। तो ऐसे उसमें कि किसी बंदे कोई अटैची फैक्ट्री का लेबर नहीं रहा।
हम्म,
हाँ, सब कहीं ना कहीं चलेगा, उससे बेहतर जिंदगी जी रहे हैं। तो मेरे <laughs> आसपास जो रहता है वो भी मुझसे परेशान रहता है, मैं उसको टोंट मारते रहूंगा, ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है। दादा सरकारी नौकरी करके ठीक ठाक सैलरी उठाने वाले को भी मैं टोंट मार मार के, मैं किसी का नौकरी तो नहीं छुड़वा पाया हूँ, पर हो सकता है कि मैं मरने के दिन तक दस बीस सरकारी नौकरी लोग का छुड़वा दूंगा।
जी, हम्म,
तो ये चीज़ें हैं दादा, बहुत कुछ है। मैं मेन बात ये नहीं है, मेन बात यह है कि जो आदमी सोचता है ना कि ये अलग अलग काम ट्राई करने में और सेल्स में बुराई है, उसको इसका मज़ा का पता ही नहीं, इसमें मज़ा कितना है। एक बात बताइए, मैं सेल्स का काम करता था, एक साथ दस काम करता था। मेरे गांव से कोई आया एम्स में इलाज कराने के लिए, सूर्यवंशी आ जाओ। कितने जॉब करने वाले लोग हैं जो यूं यूं बैग उठाएंगे और नई दिल्ली स्टेशन चल देंगे रिसीव करने के लिए,
अपना काम छोड़ के, छुट्टी लेके।
अपना काम छोड़ के, या बॉस से बिना छुट्टी मांगे। मैं पूछता हूँ बॉस से छुट्टी मांग के कितने लोगों को बॉस छुट्टी भी दे देगा, जाओ। आज़ादी सबसे कीमती चीज़ होती है ना, लोग बोलते हैं, हम लोग किताब में पढ़ते हैं कि बाप रे सबसे कीमती चीज़ है आज़ादी। और ए, एक वो कोई बुरा ना माने तो वो जो जेएनयू वाले बंदे जो आज़ादी आज़ादी चिल्लाते हैं, पढ़ लिख करके इतना पढ़ लिख गए, बूढ़े हो गए, कोई काम नहीं कर रहे हैं। अरे आज़ादी तो इस काम में है कैसी आज़ादी चाहिए आपको? मेरे, मुझे काम देने वाला हर बंदा ये बात जानता था कि ये इस काम के अलावा नौ और काम भी, चाहे दस और काम भी करता है, पर किसी को मुझसे तकलीफ नहीं थी।
हम्म।
अब मुझे बेहतरीन आज़ादी थी। अगर कोई मेरे पास आया, जब मैं लगातार तीन दिन के लिए मुझे उसको समय देना, मैं तीन दिन तक लगातार समय, कोई मुझसे पूछने नहीं आता था, कोई मुझसे पूछने नहीं आता था। कोई बोलता था क्या आए हैं यार दिल्ली घुमा दो, मैं बिल्कुल घुमा दूंगा। अपना कुरियर का बस्ता उठाता था, चलो बस में बैठो, मेरे पास मंथली पास होता था, उसका पच्चीस रुपये का पास बनवा देता था, डेली पास। और वो बैठ गया, मैंने बोला कि चलो यहाँ यहीं पर रुको तुम, ठीक है। जैसे कालका जी में चिट्ठी देने गया तो कालका जी में मैंने चिट्ठी बांट दिया, मैंने बोला कि खाली बोतल लाओ, वहाँ गया साहब चिल पानी बोतल आ गया गर्मी में, चलो पानी पियो, भी मस्त हो गया, ठंडा पानी मिल गया, ठीक है। हम बोला कि, कि अब जितनी दूरी मैं कालका जी से चल करके गोविंदपुरी के बस स्टॉप पे जाऊंगा, ठीक है, तो उतनी दूरी मैं शॉर्टकट अगर ट्राई करूं तो मैं तो लोटस टेम्पल भी जा सकता हूं, कालका जी मंदिर भी जा सकता हूं। उसको मैंने बोला कि ये घूमो, ये कालका जी मंदिर है, सब घूमो, इस जगह पे मिलना इतने बजे, इतने बजे से इतने बजे तक के बीच में भागना मत, मैं नहीं आऊँ अगर दो बजे तो दो से तीन बजे तक यहीं खड़े रहना। अब मैं उधर का सारा कुरियर बांट लिया, ये मिलेगी किसी को आज़ादी? हजारों लोगों को, हजारों नहीं मतलब कि लाख तो नहीं बोल सकते, पर कई हजारों लोगों को मैंने ऑल ओवर इंडिया और दिल्ली तो मैंने पता नहीं कितने हजार लोगों को घुमा दिया है फ्री गाइड सर्विस में, सस्ता ओनली बीस रुपया का। जो मैं खाता था छोला भटूरा उसको भी खिला दिया, वो भंडारा बटरा उसको खिला दिया, कच्चे दूध में जो नहीं रूह अफ़ज़ा और शरबत मिला के सरदार जी लोग बांट देते हैं वो पिला दिया, मस्त हो गया। बोला क्या क्या जी।
आपको तो दिल्ली के तमाम भंडारों की भी जानकारी हो जाए हो गई होगी।
सब जगह मुझे पता है, सब जगह मुझे पता है। जब गुरु साहब लोगों की जब वो यात्रा निकलती है तो जो सबसे जो मुख्य जो सरदार जी लोगों का बेल्ट है, तिलक नगर टू बंगला साहब भाया ब्लू लाइन, समझिए ब्लू लाइन मेट्रो के नीचे नीचे वही बेल्ट उनका सबसे मेन है ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप तिलक नगर से टैगोर गार्डन, रजौरी गार्डन, रमेश नगर, कीर्ति नगर, पटेल नगर, राजेंद्र नगर होते हुए आप चले जाइए तो ये दस गुरुओं के बाद दस, दस बार तो फिक्स भंडारा है।
हाँ। नहीं नहीं, गुरु पर्व पे भी है और वो शायद शहीदी दिवस पे भी होता है भंडारा।
शहीदी दिवस पे भी है, रैली निकलती है, श्रद्धा भाव से जाइए, हर सरदार जी को आप खुश कीजिए, ठीक है, क्योंकि उसमें ऐसी चीज़ें भी बढ़ती है जो आप ले करके अगले दो तीन चार पाँच दस बीस दिन भी खा सकते हैं।
हाँ।
अब जैसे चिप्स का पैकेट मिल गया, ये फ्रूटी मिल गया, हाँ, तो ये सब चीज़ें आप रख लीजिए ना, वो भी खुश हो गए भाई, उनकी देने की इच्छा थी, ठीक है, हमने बर्बाद नहीं किया।
हाँ। हाँ, वो फ्रू, फ्रूटी भी मिलती है।
और हमारी, हम जो है सो जी
अच्छा एक बात बताइए, छोड़िए टॉपिक चेंज करते हैं।
जी
हमने ना फेसबुक पे ग्रुप बनाया था कि फक्कड़ घुमक्कड़ ज़ीरो बजट ट्रेवलर्स ग्रुप।
जी। जी।
तो मैंने उस पर ये प्रमोट करने की कोशिश की कि बहुत कम बजट में आप दुनिया घूम सकते हैं, या ज़ीरो बजट में भी घूम सकते हैं।
जी। जी।
या ज़ीरो बजट का हमने फिर उसमें बहुत बवाल हुआ, बहुत लोग विवाद किए, बहुत लोग हमको गरियाए कि आप लोगों को मुफ्तखोरी सिखा रहे हैं, आप लोगों को जो है।
जी। जी। आप दादा कभी एक वीडियो बनाइएगा और उस पर बोलिएगा, ठीक है, कि अच्छा एक दिन पीछे सौ रुपया ज़्यादा होगा कम होगा,
हाँ। हाँ। इससे सस्ता कुछ नहीं हो सकता, सौ रुपया रोज।
इंक्लूडिंग ट्रेन टिकट,
अच्छा, train ticket including।
lodging, fooding, travelling, ये सब मिला के पर डे का सौ रुपया कैसा रहेगा?
अच्छा, बहुत बढ़िया, उससे सस्ता कुछ नहीं हो सकता।
तीस दिन का टूर बनाते हैं, तीन हजार रुपये लोग इकट्ठे करें।
अच्छा अच्छा, एक मिनट, अभी तो आप बिजी हैं, नहीं तो मैं और आप ऐसा एक थोड़ा सा एक, मैं साउथ बहुत कम घूमा हूँ,
जी। चलिए मैं घुमा कर लाता हूँ, साउथ के मैं गलियाँ जानता हूँ, हर डिस्ट्रिक्ट में गया हूँ।
तो एकदम जीरो बजट
जी।
और इसी तरह की घुमक्कड़ी की जाए।
मैं तो दादा ये मैं तो दादा ये मानता हूँ कि आज के डेट के सबसे वाहियात चीज जो है वो मोबाइल को साइड कर दिया जाए, पॉकेट में कोई चोरी होने लायक चीज नहीं हो, तो पैदल ही बंदा निकल जाए तो भी तो इंडिया घूम के कभी ना कभी तो आएगा ना।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
ठीक है। और
नहीं, वो बोरिंग हो जाएगा ना, इतना पैदल कौन चलेगा, ट्रेन से चला जाएगा ना।
तो ट्रेन तो सौ, सौ रुपये रोज का,
वो, और सर्कुलर जर्नी टिकट के तो आप मास्टर हैं।
सौ रुपये बिल्कुल। गवर्नमेंट मुझे दे दे कि तुम कुछ स्टैंडर्ड रूट बना दो, तो मैं गवर्नमेंट को सौ दो सौ रूट बना के दे दूंगा। मैंने ये काम भी किया वैसे कि मैं मैं लोगों से लोगों का टूर प्लान करके मैंने उस पर भी मैंने अपना पैसा ले करके लोगों का टूर प्लान बना।
क्या?
मैं जो टूर प्लान बनाता हूँ ना तो इतना लाजवाब होता है कि कोई अगर मुझे टूर प्लान बनाने के बदले में पाँच हज़ार रुपया दे रहा है, ठीक है, तो उसको लगता था कि इसने तो मेरे बीसों हज़ार रुपया बचा दिए हैं।
अच्छा, उस कंसल्टेंसी।
मेरी मेरी जब शादी हुई थी तो मैं पत्नी को लेके हनीमून तो नहीं बोल सकते हैं उसको, ठीक है, पर जब मैं पहली बार घूमने निकला तो मेरी पत्नी मेरे इस गुण की बिल्कुल तारीफ करते नहीं थकी अपने मायके वालों को।
अच्छा, क्या
ऐसा यार इतना वो गुण क्या था कि मैंने उसको पूरा ऑल ओवर इंडिया घुमा दिया, एक जगह भी होटल नहीं लेना पड़ा।
वो कैसे?
ऐसी ट्रेन में आप रिजर्वेशन कराओ जो रात के आठ नौ बजे के आसपास खुलती हो, सुबह सात आठ बजे पहुंचती हो, ट्रेन में जाकर सो जाओ, सुबह जाके ट्रेन के बाथरूम में बोतल को काट दो, डब्बा बन गया, नहा लो, ठीक है। अब मैं,
तो आपकी पत्नी भी ये फक्कड़ मस्ती पसंद करती हैं?
हाँ, मेरे साथ एक अच्छी चीज़ ये है कि मेरी जो <laughs> जीवन संगनी है वो मेरे हर चीज़ में बिल्कुल। अब देखिए, जो आठवीं पास आदमी को मतलब कि टॉप रैंक से बैचलर ऑफ इंजीनियर बीई, हाँ, मैकेनिकल इंजीनियर, जिसको उससे तकलीफ ना हो तो उसने कुछ सोच के ही हाँ भरा हाँ किया होगा। पेरेंट ने बोला, अरेंज मैरिज है मेरी, उनके पेरेंट ने बोला, पर उन्होंने तो कुछ अपना देख समझ, मैंने कुछ छुपाया था, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, मेरे साथ अच्छी चीज़ है। मेरी पत्नी डेवन से जानती हैं कि मैंने रिक्शा भी चलाया है, मैं ये काम किया हूँ, ये काम करता हूँ, मेरी डिग्री बस आठवीं तक की है, मेरी पत्नी डेवन से जानती है, शादी से पहले से।
हाँ।
तो उनको जब उससे आपत्ति नहीं हुई तो क्यों मेरे, और वैसे उनको आपत्ति होती नहीं, उनको खुद ही मजा आता है।
अच्छा।
हमने ऐसे ऐसे दो पिट्ठू बैग खरीदे हैं जिसको पिट्ठू बैग बोलना ही गुनाह है।
नहीं, जैसे मेरी पत्नी जो है ना, मेरी फक्कड़ मस्ती कभी कभी तो एंजॉय करती है और कभी कभी बहुत गरी आती है। <laughs> शुरू में जवानी में तो एंजॉय करती थी।
नहीं, मैं, मैं मेरी पत्नी का अभी के डेट में किस्सा यह है कि मैं उसको छोड़ के जाऊं तो गरी आएगी, मन गुस्सा होगी कि छोड़ के क्यों गए, साथ लेके जाओ।
अच्छा। हमको साथ ले चलो। तो मेरी पत्नी ने बचपन में जब मतलब जवानी में तो हम लोगों ने बहुत फक्कड़ मस्ती किया है, बहुत फक्कड़ों की तरह हम लोग घूमे हैं, पर अब now she उम्र का भी एक तकादा होता है ना, तो now she wants a लग्जरी लग्जरी travel और लग्जरी स्टे हो, वो अब अब जो फक्कड़ मस्ती नहीं कर पाती।
जी। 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 हो सकता है। तो मैं मैं वो मैं मैं, मैं वो नहीं बता सकता। हाँ। नहीं, नहीं नहीं देखिए, अब भी अब मैं भी अब सेकंड एसी में जर्नी करता हूँ, पर इसका मतलब यह नहीं है कि मैं वो कर नहीं सकता हूँ। कभी कभी मैं बाई चॉइस अभी भी मैं कर लेता हूँ। अच्छा, मेरे साथ यह है कि या तो नून तियना होना चाहिए और नहीं तो तीन तियना होना चाहिए।
वो क्या मतलब है?
ये भोजपुरी का नून मतलब नमक, और तियना मतलब खाने पीने का कुछ आइटम आप समझिए, माने तियना मतलब सब्जी को तियना बोलते हैं, नून तियना है कि या तो तियना के रूप में सिर्फ नमक हो, रोटी नमक, वो भी ठीक है, अरे तो हो तो तीन तियना हो, मतलब तीन प्रकार की सब्जी हो, बीच बीचवा काम ना हो, बीच वाला काम ना हो।
हाँ। तीन किस्म की सब्जी हो। अच्छा।
हाँ, तो इसलिए मैंने अपने लाइफ में सबसे ज़्यादा जो जर्नी किया वो जनरल डब्बे में किया है, और नहीं तो फर्स्ट और सेकंड एसी में की है। थर्ड एसी और स्लीपर में मैंने जर्नी ना के बराबर की है, ना के बराबर।
अच्छा, एक जरा मेरे साथ आप आइटनरी बनाइए।
जी।
बुलेट अभी हमने नया नया मतलब है तो सेकंड हैंड पर एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन का मैंने एक नई गाड़ी खरीदी है अपने लिए, क्योंकि मेरी पुरानी जो बुलेट थी थंडरबर्ड, वो मेरे बेटे ने कब्जा कर लिया था।
जी। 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 जी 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 जी। जी। दादा मैं आपको एक बात बताऊं, लोग बोलते हैं घुमकरी की, आप किसी भी शहर में लेके चलो, मैं दस बेल बजा करके रात के सोने का इंतजाम कर लूंगा। <laughs> कैसी बात करते हो? अब वो, अब वो जो परिवार जो सोने का रूम देगा ना, वो अपने घर का सबसे बेहतरीन रूम देगा, मैं दावे से आपको बोलता हूं। निकालो बुलेट, आप हम लोग हम लोग के बाद चलते हैं।
एक बार बुलेट से ऑल इंडिया टूर बनाया जाए।
जी।
और
अब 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 सुनिए दादा, मैं एक बात बताऊं। मेरी शादी अरेंज मैरिज थी, तय हो गई थी, सब कुछ हो गया था, ठीक है। मेरी मिसेज बैंकर हैं, तो बैंक में जॉब करती थी, तो मेरी पत्नी को मुझसे कुछ और भी बातें करनी होगी, ठीक है। तो उनका जहाँ बैंक था, तो हम लोग यहाँ से किसी रेस्टोरेंट में जाएंगे, ठीक है। अब मेरी थी ट्रेन, मुझे लौटने की ट्रेन थी, आज सतना से ट्रेन थी, शादी से मुश्किल से मतलब महीने दस दिन पहले की।
ये शादी से पहले की बात है।
उनको होता, औरतों का होता ना, कुछ और क्लियर कर लो, कुछ और क्लियर कर लो, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
तो उनको कुछ और मुझसे बातें करनी थी, तो उन्होंने मुझे बुलाया था, तो मैं गया था दिल्ली से, अब मुझे लौटना था। तो तो मेरी पत्नी ने फिर बताया कि हम किसी रेस्टोरेंट चलते हैं। तो मैंने सोचा कि रेस्टोरेंट में जितनी दूर जाएंगे वो टाइम बर्बाद होगा, तो ज़्यादा इनको फिर इनको कुछ और समझना छूट जाए तो फिर ये बोलेंगे फिर कल आ जाओ, ठीक है। तो इतना तो मैं दौड़ूंगा तो फिर मेरे गांव में तो कहेंगे अरे यार तो मेहरारू के पीछे पागल है।
हाँ।
तो मैंने बोला कि हम यहीं रेस्टोरेंट का अरेंज कर देते हैं। वो निकली जहाँ पर उनके जो जॉब थी। अब मैंने उनके सामने नहीं, फ़ोन पर बात हो गई थी, मैंने बोला कि मैं यहीं अरेंज कर दूं तो रेस्टोरेंट में जाने के बजाय। तो उनके निकलने से पहले मैंने तीन चार घरों का दरवाज़ा खटखटा के पता है क्या बोला था कि देखिए ऐसी ऐसी बात है, मैं दिल्ली से आया हूँ, मेरी शादी लगी है, हमारे पास टाइम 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 की कमी है, हमें एक जगह चाहिए जहाँ बैठ के हम बात कर सकें। दूसरे या तीसरे ने बोल दिया, अच्छा उसमें मैंने चॉइस से, खराब घर देख के नहीं खटखटाता था, बढ़िया। तो चॉइस बोला हाँ प्लीज़ welcome, और और क्या लजीज चाय नाश्ता, इस बीच में सब कुछ है जैसे उनकी उनके घर की बेटी हो,
अच्छा। अरे।
ठीक है। <laughs> तो मेरी पत्नी तो उसी दिन से बिल्कुल दीवानी, ये गजब का आदमी है, ये मतलब सेल्समैन हैबिट्स है इसकी, ठीक है।
अच्छा। मतलब इस तरह स्ट्रेंजर का दरवाज़ा खटखटा के भी
हाँ
अब मुझे अब अब मुझे बहुत अब मुझे आपके साथ जो है एक टूर करना है एक आध महीना।
जी, हाँ, एक टूर किया जाए। व्यस्त, देखिए देखिए दादा, व्यस्तता जो है ना, व्यस्त आदमी ही कुछ भी कर सकता है, खलियर आदमी कुछ भी नहीं कर सकता है।
हाँ हाँ।
एक मैंने किसी किताब में पढ़ा था कि किसी ने बोला कि ऑफिस में बड़ा इंपॉर्टेंट काम है, कुछ टाइपिंग का ही काम था, टाइपराइटर का डाटा एंट्री ऑपरेटर वाला, कि अपने पीए को बोल, माने जो लेडी थी उसकी सेक्रेटरी, ये जल्दी से बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल करेक्ट, माने सही सही टाइप होना चाहिए। तो तो शीशे का बना होता ना चैम्बर उनका, तो जाके किसी को दी, तो उसने बोला उसको क्यों दी? हाँ तो सर वो खाली था, वहीं भी खाली है तो उससे गड़बड़ी नहीं होगी, सही से कर देगा। लेकिन सबसे बिजी कौन है? हाँ तो वो है, उसको दो, वो टाइम से भी करेगा और गल, अच्छा भी करेगा, गलती भी नहीं करेगा, इसलिए बिजी है।
अच्छा भी करेगा। इसीलिए बिज़ी है वो।
तो तो आप, तो आपने दादा बोला ना कि कि आप बिजी हैं, मैं बिजी नहीं हूं किसी भी काम करने के लिए।
जो खाली है वो एकदम निकम्मा है।
मैं अभी कोई मुझे बता दे पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, मैं तैर के तैर के साथ समुद्र पार चला जाऊंगा। तो ऐसा दादा बिजी बिजी कोई बात नहीं, आप जब बनाए मैं बिल्कुल रेडी हूँ।
तो आपके लिए पहले एक बुलेट ले लेते हैं ना।
हाँ एक बुलेट ले लेते हैं
दो बुलेट पे हम लोग चलेंगे।
जी।
स्टेपनी भी बिठा लेंगे, पूछा जाएगा कोई चलेगा तो चल चले होगी कि नहीं।
नहीं पर किसी के यहाँ होस्ट, किसी होस्ट के यहाँ चार लोगों में दिक्कत हो, दो लोग,
अच्छा नहीं नहीं हाँ चार चार हो जाता, हाँ दो दो लोग ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, हाँ हाँ ये है कि पीछे वाले पर अपना बैग बांध देंगे, बै, हाँ बैग बांधना चाहिए, हाँ
हाँ वो बैग बांधना पड़ता है ना, बैग बांधने के लिए एक जगह। और देखिए ये जो हैवी ड्यूटी चाहे जो ये जितनी भी टू व्हीलर्स है ना, ये सही ये है कि they are designed for rider.
जी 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 अच्छा
पिलियन बैठाते ही मतलब आपने अपनी चाहे 20 किलो की भी अगर आपने सवारी बैठा ली तो जो राइडिंग प्लेजर है ना वो खत्म हो जाता है।
ठीक है, वो मज़ा खत्म हो जाएगा।
इसलिए राइडर हमेशा अकेला ही चलना चाहिए। राइडिंग का सारा, मैं हम लोग आज ना मिसलेनियस टॉपिक्स पे बात कर रहे हैं, तो राइडिंग में मैं जैसे I am a professional rider है, तो राइडिंग में मैंने देखा है कि मजबूरी में मैं अपनी पत्नी को पीछे बैठा के चलता हूँ, पर जो राइडिंग में मजा अकेले राइडर में आता है वो कभी भी पिलियन में आ ही नहीं सकता, चाहे कितनी भी हैवी गाड़ी हो।
जी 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 तो वो जी मैं ज़्यादा जानता हूँ जी जी अकेले। और ज़्यादा कोई ये टूर ना प्लान बना के नहीं करेंगे कि यहाँ यहाँ जाना है, निकल जाएंगे और किधर किधर से होते हुए चले जाएंगे और पूरा ऑल ओवर इंडिया घूम के आ जाएंगे।
चलिए हाँ। और लोगों को इसी तरह इसी बहाने भारत दर्शन कराएंगे। तो अब आज हम लोगों ने हल्के फुल्के मूड में एक बड़ा अच्छा वीडियो बनाया।
जी
उद्देश्य देखिए ये था कि मैं साहिल भाई से सिर्फ बातें करता हूँ, और ऐसा नहीं है कि हम अभी आपके हम ये तो ऑन कैमरा बातें कर रहे हैं ना, मैं पिछले दो दिन से और दो दिन से हम लोग लगातार बातें कर रहे हैं, और इनसे बातें करके मैं इनसे इतना सीखता हूँ, मेरा मेरा मन करता है।
जी हाँ बातें ही कर रहे हो और क्या कर रहे हैं। नहीं दादा मैं सीख सीखता मैं हूँ।
<laughs> चलिए ये ये तो परस्पर लर्निंग है हमारी।
जी जी
तो मेरा ये है कि साहिल भाई से आप बातें कर करके ना बहुत कुछ जीवन में सीख सकते हैं। तो सब हमारा तो बातों का सिलसिला ये यूं ही चलता रहेगा।
जी
तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगले बार अगली बार ना मैं आपसे बात करूंगा कि आपकी लर्निंग, जो आपकी जो रीडिंग हैबिट्स हैं, और आप बेशक आपके पास डिग्री बेशक आठवीं पास की है, पर आपके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा है, और जो आपने एक्वायर किया नॉलेज पढ़ के और घूम के, आपकी घुमक्कड़ी आई थिंक आपके जीवन को शेप करने में बहुत बड़ा रोल है घुमक्कड़ी का, आपकी
जी जी। जी घुमक्कड़ी का और पढ़ने का,
पढ़ने का। तो हम लोग दो एपिसोड करेंगे अच्छे अच्छी संगत में रहने का।
अच्छ, अच्छे लोगों के बीच में रहने का, पढ़ने का, मतलब अच्छी अच्छी संगत, रीडिंग और घुमक्कड़ी।
तो हम तीनों पे अच्छी संगत वाले लोगों से आपने क्या सीखा लाइफ में, इस पे एक एपिसोड करेंगे।
जी देखिए दादा, अभी एक तीसरी या चौथी क्लास के संस्कृत में मैंने एक दोहा पढ़ा था। उस दोहे की वजह से उसमें था ना कि इंसान जन्म मिले ना तो उसको जानवर की तरह मत बिताओ, कुछ तो फर्क होना चाहिए। कुछ ऐसा था, मतलब कोई गलती हुआ तो कोई माफ़ करे। जैसाम न विद्या न तपो न दानम न गुणम न शीलम न धर्मम ते मृत्यलोके भूमि भार भूता मनुष्य रूपेण मृगास चरंती।
हम्म।
मान जिसके पास तप त्याग विद्या ये सब चीज़ें न हो, गुण धर्म ज्ञानशील न हो, इस धरती पर इंसान के रूप में मृगास मतलब जानवर या मृग का जीवन व्यतीत कर रहा है। तो ऐसे बोझ बन के नहीं जीना। ठीक है।
तो अगले तीन एपिसोड हम ये बनाएँगे आपकी रीडिंग हैबिट्स पे, आपने क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा, किससे आपने क्या सीखा, नंबर वन।
ठीक है दादा।
नंबर टू, आपकी घुमक्कड़ी, आपने जो ज़ीरो बजट बिना प्लानिंग के जो जीवन भर जो घुमक्कड़ी की और आपकी लाइफ को घुमक्कड़ी ने कैसे शेप किया और सफल लोगों की संगति करके।
जी दादा। दादा मुझे लगता है ना कि इसमें से एक चीज कोई करे तो बाकी दो ऑटोमेटिक आ जाएँगी। और कोई किताब पढ़े, मैंने जितना घुमा है पता है क्यों घुमा है, किताब पढ़ता था तो उसमें जिस स्थान का जिक्र होता था वो, वो, वो मेरे मन में रहता था कि अरे यार यहाँ जाना है, ठीक है, क्या सीनरी का वर्णन है, ठीक है, फिक्शन है नॉन फिक्शन है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
अच्छा, वहाँ पहुँच गए, वहाँ जाना है।
पर तो, और जब जब किताब पढ़ेंगे तो उसमें किताबें ही तो बताती हैं कि अच्छे लोगों के बीच में रहो।
तो सर आज के लिए इस एपिसोड में इतना ही। बहुत जल्दी अगले वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं।
जी दादा, thank thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.